Hello what's up guys, my name is Binod Bahadur Thapa and welcome to JavaScript in 100 days. तो बताना चाहूँगा गाइस, आज है हमारा डे नंबर 18 एंड आज का वीडियो भी बहुत ही ज़्यादा स्पेशल है क्योंकि दो इट्स लुकिंग सिंपल, लेकिन ये लाइक आपको मतलब आना चाहिए, मतलब आपको ये पता होना चाहिए कि एक आस्की कैरेक्टर मतलब क्या होता है, एक यूनिकोड मतलब क्या होता है, एंड हमें कैसे पता लगा है कि कोई भी लेटर अगर मैं आपको सामने रख दूं तो इधर I mean is it upper case और अ लोअर केस, वो आप कैसे पता लगा सकते हो with the help of JavaScript program. तो वो आज हम इस वीडियो में टैकल करने वाले। So guys, it's a awesome opportunity for you to try it yourself. तो अभी तक अगर आपने वीडियो को पॉज नहीं किया तो प्लीज़ आप वीडियो को पॉज कीजिए, 5 10 15 20 मिनट लीजिए, सोचिए हम इसको कैसे टैकल कर सकते हैं। एंड मैं अगेन आज इस वीडियो में मैं आपको दो तरीके बताऊंगा, इसको आप बहुत इजीली टैकल कर सकते हो। एक थोड़ा सा लेंदी होगा, लेंदी नहीं होगा, आई मीन होगा तो वो भी एक या दो लाइन का ही, लेकिन उसमें हमें एक्स्ट्रा नॉलेज लगेगा। दूसरा होगा एकदम बच्चों वाला, मतलब आप सोच भी नहीं सकते अरे इतना ईजी है ना। तो या लेट्स डू इट, है ना। सो, uh, देख लीजिएगा, इस एक चीज़ मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। हमने हमारा जो JavaScript का वर्ल्ड बेस्ट कोर्स है मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ। उसमें भी हमने जब स्ट्रिंग्स पढ़ रहे थे, you know, उसमें बात आई थी lower case upper case, and उसमें बहुत सारी बातें आई थी लाइक काउंट करना या हमें लाइक आस्की कैरेक्टर या यूनिकोड फाइंड आउट करना था कैरेक्टर्स के। तो मैंने आपको बताया था कि कैपिटल लेटर्स के अलग होते हैं, स्मॉल लेटर्स के अलग होते हैं। फिलहाल इस केस में मैं यहाँ पे एस कर रहा हूँ एंड एक चीज़ है कि हम सिर्फ एक ही लेटर पास करेंगे, ठीक है। सबसे पहले let's go with like upper case and again आज होमवर्क दे रहा हूँ मैं आपको, एंड that is कि लोअर केस आपको खुद से करना होगा, ठीक है। देख लीजिए कैसे। So it's a const is upper case, right. यहाँ पे हम चलते हैं इस तरीके से सिंपल, एंड यहाँ पे लेट्स गो विथ कैरेक्टर। देख लीजिए, इफ मैं एकदम uh, फटाक से इसको कर दूंगा क्योंकि मेरा ये जो कैरेक्टर है, अब यूनिकोड आप देख सकते हो यहाँ पे कि स्मॉल लेटर्स के अलग होते हैं, कैपिटल लेटर्स के अलग होते हैं। And when it comes to your capital letter, तो यूनिकोड जो ए का है वो है आपका 65, एंड देन जो फाइनल जेड है या जी आप कह लीजिए वो है आपका 90। तो मैं एक सिंपल सा एक कंडीशन लिख सकता हूँ, दैट इज कि अगर मेरा ये जो कैरेक्टर का कैरेक्टर कोड, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कैरेक्टर कोड एट, ठीक है। मैंने क्या लिखा, कैरेक्टर कोड एट, हमने जो भी कैरेक्टर पास की है या बेसिकली यूजर ने जो भी कैरेक्टर दिया है उसका कैरेक्टर क्या है, उसका यूनिकोड क्या है। इफ वो जो यूनिकोड है अगर if it is greater than और इक्वल टू 65, मतलब या तो 65 के बराबर या उससे ज़्यादा, क्योंकि कैपिटल ए स्टार्ट होता है 65 से, ठीक है। एंड हाँ, मुझे यहाँ पे एंड ऑपरेटर लगेगा क्योंकि ये जो कंडीशन है it must be true, and मैं अभी जो सेकंड कंडीशन दूंगा it also must be true. दोनों अगर ट्रू होते हैं इट मीन्स कि यूजर ने चाहे वो ए से लेके जेड के बीच में कुछ भी लिखा हो वो कैपिटल लेटर कहलाएगा। तो इसी को ही मैं कॉपी कर लेता हूँ यहाँ पे चलता हूँ एंड देन पेस्ट कर देता हूँ। अब ये बोलूँगा कि ठीक है 65 के बराबर या उससे बड़ा होना तो ठीक था, लेकिन it should be less than और इक्वल टू योर 90, क्योंकि 90 आपका जेड का वैल्यू। दिस इज इट, बस खत्म। यहाँ पे अब आपको कुछ नहीं करना, you need to return simple true या खत्म, बस इतना ही आपको करना था। अगर ये नहीं होता है then you need to return a false, है ना, आपको फॉल्स भी तो बताना पड़ेगा ना। So it's a return and then false, खत्म। अब यहाँ पे मुझे एरर आएगा फॉर दिस लोअर केस। तो गाइस लोअर केस का आप समझ गए, लोअर केस में जो ए की वैल्यू होगी एंड देन जो जेड की वैल्यू होगी वो आपको कंपेयर करना है बस। मैं अगर यहाँ पे चलता हूँ, इसको क्लीन करता हूँ, मैं रन करता हूँ एंड, uh, बाय द वे मुझे कुछ मिल नहीं रहा है। एंड ये कैसे हो सकता है, क्योंकि कंसोल डॉट लॉग रिटर्न में ट्रू कर रहा हूँ, अगर ये मैच नहीं होता है देन वो रिटर्न फॉल्स होता है। तो कंट्रोल एस सेव, मैं अगर यहाँ पे चलता हूँ and boom guys see it's a true, है ना, इट्स अ ट्रू। अब एस के बदले मैं छोटा एस कर देता हूँ, क्योंकि छोटा एस का जो यूनिकोड है ना वो ऑब्वियसली 90 से तो ऊपर ही है, है ना, तो ये होने वाला नहीं है। तो अगेन मुझे आ गया यहाँ पे फॉल्स। तो कितनी ईजिली हमने ये चेक किया कि कोई भी कैरेक्टर अगर हमें यूजर लाइक दे रहा है एंड तो हमें बताना है कि वो कैपिटल है या नहीं, बेसिकली अपर केस है या नहीं। अब ये तो एक तरीका हो गया। दूसरा तरीका आप सोच भी नहीं सकते गाइस वो कितना ज़्यादा ईजी था, सिंपल। हाँ, दूसरा पता क्या था, you need to return and you need to compare, है ना, सिंपल कि जो भी यूजर ने कैरेक्टर दिया है ट्रिपल इक्वल टू, है ना, जो भी लेटर दिया है dot to upper case, to upper case. So guys आप समझे यहाँ पे क्या हो रहा है, ट्रिक दे, देखना जरा ध्यान से। अगर ये जो कैरेक्टर है, ये, ये जो कैर आप देख पा रहे हो ना यहाँ पे, ये वाला जो भी है, ये तो चलो नॉर्मल है, ठीक है, बट उसको मैं क्या कर रहा हूँ गाइस, उसको मैं कन्वर्ट कर रहा हूँ इनटू अपर केस। अगर यूजर ने बाय डिफॉल्ट मुझे अपर केस दिया होगा तो जब मैं उसको अपर केस में कन्वर्ट कर दूंगा तो दोनों सेम ही होगा, तो ये तो मेरा बराबर हो गया। लेकिन अगर यूजर ने लेट्स इमेजिन है ना कि स्मॉल एस लिखा हुआ है, फिलहाल अभी हमारे केस में क्या है स्मॉल एस, जब मैं उसको अपर केस में कर दूंगा तो वो क्या होगा, बड़ा एस, तो small S and then capital S तो बराबर नहीं होगा, तो ये फॉल्स हो जाएगा। मतलब इतना सिंपल सा लॉजिक यहाँ पे यूज हुआ है एंड मतलब यूं मतलब हो गया बस। मैं खुद हैरान था ये, क्योंकि मैंने भी फर्स्ट टाइम ये वाला ट्रिक अपनाया था। होता है ना जब आप थोड़ा ओवर स्मार्ट हो जाते हो तो आप थोड़ा long cut I mean shortcut ना देके आप वो फॉलो करने लग जाते हो, बट ये तरीका भी बराबर है। अगर इसको मैं रन करता हूँ फिर से तो देखो मुझे बराबर फॉल्स आ रहा है, है ना, क्योंकि मैंने स्मॉल एस लिखा है। बट वहीं अगर मैं कैपिटल एस लिख के कंट्रोल एस सेव कर देता हूँ।
Control S save and अगर मैं रन करता हूँ तो मुझे ट्रू आने वाला है। तो ये है ना कितना ज़्यादा awesome. So yeah guys this is it, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। आपको वीडियो कैसा लगा let me know in the comment section. Video पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ भर भर के शेयर कीजिएगा। आपके पास अगर कोई इंटरव्यू क्वेश्चन या कोडिंग चैलेंजेस हो तो प्लीज़ कमेंट कर दीजिएगा, मैं उसके ऊपर जरूर वीडियो अपलोड करूंगा। And next target is guys 1 million subscriber. So अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिएगा। मिलता हूं मैं अब आपको नेक्स्ट वीडियो में। Till then guys, thank you so much, take care.